रोहित ब्रिगेड ने राज कोट टेस्ट में धमाकेदार प्रदेशन कर हर भारती का दिल जीत लिया है जहां रोहित शर्मा की कप्तानी से लेकर यशश्वी जैसवाल के तूफानी दोहरे शतक तक हर किसी ने धांसू परफोर्मेंस कर इंग्लेंड के बल्ले बाजों और इंग्लेंड की गेंद बाजों की हवा निकाल दी वहीं यशश्वी गिल और सर्फरास के बाद भारती गेंद बाजों ने भी धमाल कर दिया तीसरे टेस्ट मैच में भारत ने इंग्लैंड को 434 रनों से पटकनी दी और टेस्ट क्रिकेट में टीम इंडिया की रनों के लिए हास्त सबसे बड़ी जीत दर्ज हो गई भारत के 557 टेस्ट तिहास में सबसे बड़ी जीत दर्ज हुई है भारत वारा 557 रन का पीछा करते हुए इंग्लेंड की टेम 122 रन पर सिमर गई और इस तरह भारत ने तीसरा टेस्ट जीत लिया इस टेस्ट में जीत हासिल कर भारत ने सीरीज में दो एक की बढ़सत बना ली है दर्जकोट के निरंजन शाह स्टेडिय में खेले गए पांच मैंचों के टेस्ट सीरीज के तीसरी टेस्ट में जाए भारत का प्रदर्शन शुरुआ से ही कमाल कर रहा भारत ने पहली पारी में 445 रन मनाए और इसके बाद इसके जवाब में इंगलेंड की टीम पहली पारी में 319 रन पर ऑल आउट हो गई भारत ने दूसरी पारी में 445 रन पर पारिक भुशित कर दी इसके जवाब में इंग्लेंड की टीम 122 रनों पर धेर हो गई भारत की तरफ से यशस्वी जायसवाल ने दूसरी पारी में रिकॉर्टोर डबल सेंचूरी जवाई जब कि शुमनगील 9 रन से शतक से चूक है सरफराज ने भी डेब्यू मैच की दोरों पारी में 50 प्लस का स्कोर किना है दूसरी पारी में रविंदर जड़ेजा ने 5 विकैट अपने नाम किये इंग्लेंड के खलाफ राजकोर टेस्ट मैच में भारती टीम ने 434 रनों से यादगार जीत हासल की है भारत की जीत में यशस्वी जायसवाल की एहम भूमिका रही यशस्वी जायसवाल ने दूसरी पारी में नाबाद 200 उधा रन बनाए है शांदार प्रदर्शन किया अब को बताने कि भारत की शांदार जीत भारत ने दर्च की है और इंग्लेंड के खलाफ अब तक की सबसे बड़ी जीत हुई है टेस्ट मैच में और यशस्वी ने इस मैच में जो प्रदर्शन किया इसको लेकर लगातार अब प्रतिक्रियां सामने आ लिए नाबाद 12 शतक उन्होंने जमाए हैं यहाँ पर और सरफ्रास की भी कही जा सकती है कि डेबिव मैच में उनका जो प्रदर्शन था वो काबले तारीफ रहा और यह भी अपने आम में जो एक्टिव बोर्ड में नजर आए वो भी शांदार रहा चाहे रविंदर जडेजा की बात हो कप्तान रोहित शर्मा की बात हो शुमेन गिल की बात हो हर किसी ने शांदार प्रदर्शन किया है और इसी का नतीजे रहा कि भारत इतनी बड़ी जीत हासिल करने में कामियाब रहा है